आख करेंगे इसके बाद हम करेंगे बड़े को स्टेंस मैं इसमें आपको बताऊंगा की इजली रिमिंडर कैसे निकालते हैं जैसे माल लीजे कि अगर मुझे कहा जाए कि भाई 3, 7, 5, 4, 9, 8, 3, 6, 2, 4, 6, 2, 5 और मुझसे पुछा जाए कि ये डिवाइड कि आपने 2 से तो रिवेंडर बताओ तो मतलब अगर मैं मुझे थोड़ा नॉलज़ कम होगी तो रिवेंडर किसा करेंगे तो रिवेंडर कितना हैगा ये नंबर 2 से डिवाइड करने के लिए सरिफ लास्ट डिजिट देखोगे मतलब if you divide by two what you do you see the last digit only मतलब कहने का कि लास्ट इसे को चेंज करता हूं और I divided by four if I ask कि reminder क्या होगा आप four city fire किया तब क्या देखेंगे लास्ट की twoemia और लास्ट की two दिजित कितनी है twenty five और twenty five का मतलब reminder one wanna for responsibility करने के लिए लास्ट कि two दिजित देखी जाती है ठीक है मैं इसी को idc duration house हो तो मतलब मैं क्या सीख रहा हूँ 248 1632 अगर मैं 8 से डिवाइड करूँगा तो अब मैं लास्ट की 3D देखूंगा कि तो रेमेंडर पूरा डिवाइड करने भी आएगा जो लास्ट की 3D डिवाइड करने पाएगा एट से अब लेट को 62 से डिवाइड करने v6 665 54 यहां भी remember कितना आया 1 46 65 64 फिर भी कितना आया 1 नि 8 करने पर भी remainder 1 पर हम इसको 16 से डिवाइट करें अगर मैं इसको 16 सकibl tissue करूंगा तो मैं क्या देखंगा last की fourVISITigkeit लास्ट की four डिशिट्ट और सिक्स्टीन से डिवाइड किया इसमें भी क्या करना है 1646 अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा हमें पता है कि 16 तूज थरीटू 14 बचा 14 142 16 7 जा 112 168 जा 128 फिर 14 बचा फिर 145 फिर 169 जा 144 यहां भी रिवंडर कितना आया मतलब कहने का मतलब यह है कि अब मुझे अगर 248 16 32 से देखना है तो टू में लास्डीट piaceful यह फोर में लास्ट के टूटिजट 8 में लास्ट की थरीटिजट और 16 में लास्ट की4 दिजट और थर्डीटू में लास्ट के फाइब देजट और हम यह चेक करेंगे सम्वन अगर हम से सपोज करो कि कोई पूछता है कि 7 7 7 7 dot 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 100 times is divided by 16. 16 what is the remainder इतना डिवाइट किया hundred times है तो रिमंडर क्या होगा तो साथ hundred times का मतलब हमें तो लास का चार देखना है तो आप लास की चार नंबर लिख लीजे और 16 से डिवाइट कर दीजे 16 4 जा 64 कितना बचा 13 137 फिर 16 जा 128 9 बचा फिर 97 16 5 जा 85 12 बचा यानि रिमंडर कितना आगया 12 राइट डिवाइट इवाइट फिर से करता है 16 जा 48 16 4 जा 64 13 137 16 जा 128 128 97 जी 16 5 16 5 जा 80 16 6 96 जा रिमंडर एक होना चाहिए यहाँ पर क्योंकि आप सोला को फिर से डिवाइट करेंगे ना तो रिमंडर लास्ट में वन आएगा राइट विश्टी जा 96 होता है तो रिमंडर बना गया पतलब मुझे लास्ट की डिजिट्स देखनी होती है चार डिजिट्स देखनी होती है 16 से डिवाइट करने के लिए अब अगर मालो की 3 से डिवाइट करने पर कोई रिमंडर पूछे मालो की पूछे कि 3 7 3 4 5 डिवाइट भाइट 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 रिमंडर क्या 7 3 10 3 13 4 17 5 22 3 से डिवाइट किया तो रिमंडर कितना 1 जो टेस्ट 3 का होता है वही टेस्ट 9 का भी होता है यानि अगर मुझ से कोई कहे कि 9 6 7 8 4 5 3 2 divided by 9 what is the remainder तो हम क्या कहेंगे we add the digits in what we get 9 6 15 7 22 8 30 34 39 42 44 फिर से करते हैं 9 6 15 7 22 8 30 34 39 42 44 9 से डिवाइट करेंगे 44-1 होगा-1 होगा तो उसको प्लस एक करेंगे तो 8 हो जाएगा आप डिजिट्स को एड़ करेंगे जो आपको डिविविल टेस्ट पता है डिजिट्स को एड़ करेंगे रिमंडर के आएगा नाइं से कैंवाइड करणे परिमेंडर तो उस टिसट को एड़ करने पर रिमंडर खा वही आपका यमेंडर होगा एक केस होता है 5 का 5 फ़ुझ पीरी इजिदीन नमपर इससे को डिवाइड करोंगे तो मतलम मजा ही आजाए गा मतलब कहने है यह ज think three four 7 8 3 4 6 इसको 5 से divide करना ऴॉध को लास्के डिजिट देखनी है लास्केश कितना है? 6 फिरीमेंडर कितना ऐस ऐसे जफानला क्वारभ है? 1 है अगर मैं इस से कुंष्ट कर देता हूं मैं रटी कर देता हूं कि तो लास्के कृता है 3 तो रमेंडर कितना? 3 यहीं 5 इस तो वेरी इजी कोश्चिन मतलब 5 की केस में तो आप देखेंगे और निकाल लेंगे मालीजे मालीजे कि अगर मैं कहूं कि 1 7 8 3 4 raise to the power 4 5 1 raise to the power 1 7 6 8 9 divided by 5 तो रिमेंडर क्या होगा मतलब 5 है तो easy easy है तो very easy पड़ेगा और देखने हो जाएगा मतलब कि यह लास्ट में कितना 1 1 की power कुछ भी लास्ट में क्या होगा 1 इसकी लास्ट डिजिट क्या होगी 1 और यहां रिमेंडर क्या हो जाएगा तो यह था 5 का case 10 से डिवाइड करने का मतलब रिमेंडर लास्ट डिजिट ही होता है यूनिट डिजिट होता है जो रिमेंडर आएगा वह यूनिट डिजिट होगा उस नंबर का ठीक है सीम लॉजिक 25 से है 100 से था आपने देखा कि जब मैंने फस्ट क्लास में आपसे फस्ट वीडियो में एक कोश्टन डिस्क्रस किया था इसको मैंने 100 से डिवाइड किया था तो रिमेंडर जो भी आया था वो लास्ट टू डिजिट आफा नंबर होता है यह एकाने कहूं कि चम्हते ही पिसे काज निकालना है तो मैं इसको हंड़ेट से डिवाइड करूंगा तो मुझे लास्ट डिजिट मिलेगा ठीक है अब इसको हंड़ेट से डिवाइड करने का तरीका बहुत एजी था परेश्ट में डिसक्रस के हूए मैंने 2 से काट लिया 36 हो गया बचाक कितना 50 यहां दो सिकार दिया 37 बचा कितना 25 अब मेंने क्या क्या किbst 15 को 36 divided कि आज है कि तो आज रिमेंडर 11 एब एक बार डिमेंडर 11 एक बार मेंड़ 12 है 25 USA और कर दिया और 11 into 12 होता है 11 into 12 होता है 132 और 132 को 25 से दिवाइड गया तो मैंने 150 करके माइनस 18 कर दिया और रिमेंडर आ गया तुम्हारा 7 तो भी एकर रिमेंडर 7 आ गया तो क्या यह आंसर है क्या यह लास्ट टू डिजिट है हमें ध्यान देना होगा कि हमने डिवाइड किस से किया है 4 से तो 7 को हमें 4 से multiply भी करना पड़ेगा यह लास्ट टू डिजिट कितनी होगी 28 और रिमेंडर भी कितना होगा 28 इसका एक्ट्वल रिमेंडर जो होगा वह होगा 28 और उसी को हम लास्ट टू डिजिट बोलते हैं अगर हमें किसी नंबर कर लास्ट त्री डिजिट निकालना है तो हम थाउजंड से डिवाइड करेंगे ठीक है यह था हमारा रिमेंडर थोर्म कि इस कुछ पार्ट्स बहुत बेस मैं हूज किसी भी एक्जामस में कोश्टंस हो हम वह सारे प्रिबियस कोश्टंस टॉप टुइन्टी कोश्टंस डिसकर्ज करेंगे और उस वीडियो में उस वीडियो को देखने से पहले पहले कि षारे कॉंसेट्स को आपको बहुत अच्छे से समझना होगा इन्ज वारे पांच की पांच वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए हर एक कॉंसेप्ट को समझगे कोई दिक्कत हो तो हमें बताइए जो अगली वीडियो आने वाली है उसमें धमाल होने वाला है आपके एक्जाम के लिए यू गिट दा आंसर करेक्ट ली और गिरेंटेट तब तक के शेयर लाइक अबस्क्राइब थैंक यू